नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विवेक पांडे, स्वागत है Adda247 YouTube चैनल पे। ये क्लास है कंप्यूटर नॉलेज की और रोजाना ये क्लास आपको सुबह पाँच बजे मिलती है। तो सर आज की क्लास में होने वाला क्या है, तो दोस्तों मैं बता दूं, ये रोजाना सुबह पाँच बजे आपको ये क्लास मिलती है जिसमें मैं कंप्यूटर नॉलेज से रिलेटेड टॉपिक भी डिस्कस करता हूँ, साथ ही साथ एमसीक्यू डिस्कस करता हूँ। चूंकि अभी अपकमिंग जो एग्जामिनेशन है वो मेरा RBI assistant है, तो उसी को मद्देनजर रखते हुए यहाँ पे मैं RBI assistant की कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करवा रहा हूँ। दोस्तों जैसा कि कल भी मैंने कुछ क्वेश्चन को सॉल्व किया था और उसी सीरीज को मैं आगे बढ़ाऊंगा। यहाँ पे आज भी कुछ क्वेश्चन है जो मैं सॉल्व करूंगा जो RBI assistant में प्रीवियस एग्जाम में कंडक्ट हो चुका है और ये जो पेपर है 2015-16 का पेपर है जो कल हमने सॉल्व किया था। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, कल जो क्वेश्चन हम लोग किए थे उसमें दो सवाल में एक्सप्लेनेशन तो हमारा सही था, लेकिन टिक जो है वो सीक्वेंस में गलत में टिक कर दिया था, उसको आप सुधार लीजिएगा। अगर क्योंकि अगर पूरा वीडियो देखें तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर आप मेरे सिर्फ राइटिंग को देखिएगा तो कहीं आपको वहां पे प्रिंटिंग मिस्टेक दिखेगा। दो प्रश्न था, एक प्रश्न था जैसे कि अगर मैं बात कर रहा था कि वन जीबी बराबर, या ऐसा सवाल था तो उसमें वन जीबी बराबर वन बिलियन ही बाइट था, लेकिन टिक हो गया था वन मिलियन में। मैंने सॉल्व करके आंसर वन बिलियन लाया था, लेकिन आंसर मैंने वहां पे क्या दिया था, टिक जो था वो ऑप्शन गलत हो गया था सीक्वेंस में, तो उसको सुधार लीजिएगा। वन जीबी बराबर वन बिलियन ही होता है, वही हमारा आंसर भी आया था, बस वहां पे टिक में एक सीक्वेंस एरर था। दूसरा जो सवाल था वो पूछा गया था कि भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन था, तो परम 8000 था। ये भी आप वहां पे देख लीजिएगा, वही आंसर वहां पे मैंने लिखा भी है। ठीक है, चलिए ये आपको वहां पे मिल सकता है क्वेश्चन में। जैसे मैंने बताया कि हम लोग जब टिक मार्क कर रहे थे उसमें सीक्वेंस आगे पीछे हो गया था, लेकिन एक्सप्लेनेशन मैंने सही दिया था। याद रखिएगा, पहला सुपर कंप्यूटर परम 8000 था और आ, क्या कहते हैं कि वन जीबी बराबर वन बिलियन होता है। ये दो सवाल था जो कल के क्वेश्चन में था। चलिए आगे की बात करते हैं दोस्तों। आज जो पहला सवाल आपके सामने है, device such as a speaker and printer that are connected to a computer are called. इनमें से कौन सा डिवाइस जैसे कि स्पीकर और प्रिंटर है वो अगर कंप्यूटर से कनेक्टेड है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे कर्सर कहेंगे, उसे पेरिफेरल डिवाइस कहेंगे, उसे आउटपुट डिवाइस कहेंगे, उसे इनपुट डिवाइस कहेंगे, या फिर हम लोग उसे सिस्टम डिवाइस कहेंगे दोस्तों। तो राइट आंसर अगर कहें के बाद तो दोस्तों अगर मैं बता दूं, यहां बच्चे कंफ्यूज होंगे कि इतना आसान क्वेश्चन कैसे आ सकता है। तो बच्चों ये हमारा पेरिफेरल डिवाइस होगा। थोड़ा सा मैं इसके बारे में जिक्र कर दूं। हाँ, ये मेरा पेरिफेरल डिवाइस होगा। क्यों? क्योंकि यहां शब्द इस्तेमाल किया speaker and printer that are connected. ठीक है, जो कंप्यूटर से कनेक्टेड होता है तो वो डिवाइस जो कंप्यूटर से एक्सटर्नली कनेक्टेड होता है उसे हम लोग पेरिफेरल डिवाइस कहते हैं, पेरिफेरल डिवाइस कहते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे कि हमारा कीबोर्ड भी पेरिफेरल होता है, माउस भी हमारा पेरिफेरल होता है, प्रिंटर भी हमारा पेरिफेरल होता है दोस्तों, और स्कैनर भी हमारा पेरिफेरल होता है। तो वो डिवाइस जो सिस्टम में अलग से हम लोग कनेक्ट करते हैं उसे हम लोग पेरिफेरल डिवाइस कहते हैं। तो अगर पेरिफेरल नहीं होता तो हम लोग आउटपुट कहते, लेकिन चूंकि स्टेटमेंट ही बोला है कि speaker and printer connected to, तो कनेक्टेड that means वो हम लोग बाद में लगा रहे हैं। तो याद रखिएगा वो हमारा आंसर क्या होगा, पेरिफेरल डिवाइस है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो इसे आउटपुट डिवाइस में कनेक्ट कर देंगे, लेकिन आप मैं बार बार कहता हूं कि एग्जाम में जो है वो स्टेटमेंट का खेल होता है। अगर आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा तो आंसर आप अप्रोप्रिएट दे पाइएगा। इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छे से आप पढ़िएगा बच्चों वहां पे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है हमारा पेरिफेरल डिवाइस। I hope ये चीजें आपको समझ में आ गई होगी। दूसरा अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, which of the following would not be considered a form of secondary storage of a computer version। इनमें से कौन सा ऐसा मेमोरी है? इस क्वेश्चन के बारे में आप कंफ्यूजन मत रखिएगा क्योंकि यहाँ पे कनेक्टेड लिखा हुआ है इसीलिए पेरिफेरल बोले। अगर कनेक्टेड शब्द नहीं लिखा होता तो मेरा आउटपुट ही कहते, या फिर पेरिफेरल ऑप्शन में नहीं रहता और सिर्फ आउटपुट रहता तो हम आउटपुट कहते। ये कनेक्टेड शब्द के कारण यहाँ पे हम लोग पेरिफेरल डिवाइस बोले। मैं दोबारा बताता हूँ, पेरिफेरल डिवाइस वो डिवाइस होता है जो सिस्टम में एक्सटर्नली प्लग होता है, जैसे ये सारे एग्जाम्पल मैंने दिए थे। चलिए अब आते हैं दूसरे प्रश्न में। दूसरा प्रश्न ये पूछा गया है, which of the following which of the following would not be considered a form of secondary storage device। एक सेकेंड, हाँ चलिए, which of the following would not be considered a form of secondary storage of a computer version। इनमें से कौन सा है जो सेकेंडरी स्टोरेज नहीं होगा किसी भी कंप्यूटर का? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इनमें से आंसर होगा रैम। मैं आपको दोबारा इस चीज के बारे में बता दूं, कंप्यूटर का जितना भी स्टोरेज या कंप्यूटर मेमोरी है उसको दो भाग में बांटते हैं हम लोग बेसिकली। एक हम लोग कहते हैं प्राइमरी मेमोरी और एक हम लोग कहते हैं सेकेंडरी मेमोरी बच्चों, ठीक है। अब प्राइमरी और सेकेंडरी क्या है ये समझिएगा। वो मेमोरी जो सीपीयू से डायरेक्टली कनेक्टेड होता है उसे हम लोग प्राइमरी मेमोरी कहते हैं। जैसे कि रैम हमारा प्राइमरी मेमोरी है, जैसे कि रोम हमारा प्राइमरी मेमोरी है, जैसे कि कैचेज हमारा प्राइमरी मेमोरी है। लेकिन वो डिवाइस जो सिस्टम से इनडायरेक्टली कनेक्टेड होता है, यानी सीपीयू से इनडायरेक्टली बात करता है, उसे हम लोग सेकेंडरी डिवाइस कहते हैं। जैसे कि हमारा हार्ड डिस्क, हार्ड डिस्क हमारा सेकेंडरी डिवाइस है, सीडी हमारा सेकेंडरी है, पेन ड्राइव जो है हमारा, ये सब हमारा सेकेंडरी है बच्चों। तो याद रखिएगा वो जो इनडायरेक्टली कनेक्टेड होता है उसे हम लोग सेकेंडरी कहेंगे सीपीयू से, और जो डायरेक्टली कनेक्टेड होता है सीपीयू से उसे हम लोग प्राइमरी डिवाइस कहते हैं। तो राइट आंसर हमारा क्या हो गया, यहाँ पे रैम है, ये रैम हमारा प्राइमरी डिवाइस है, ये हमारा प्राइमरी मेमोरी, इसलिए इस कैटेगरी में रैम हमारा नहीं होगा। बाकी सब जो है वो मेरा सेकेंडरी का एग्जांपल होता है। जैसे ऑप्टिकल, ये भी मेरा सेकेंडरी है, और ये जैसे सीडी हो गया, डीवीडी हो गया, ये सब इस कैटेगरी में आ जाएगा। फ्लैश ड्राइव में हमारा पेन ड्राइव वगैरह आ जाता है, और फ्लॉपी डिस्क एक खुद तरह का एक स्टोरेज डिवाइस होता है, जैसे हार्ड डिस्क होता है। यानी याद रखिएगा दुनिया का पहला, अगर हम बात करें कि जो पोर्टेबल डिवाइस था, पोर्टेबल कहने का मतलब है जिसको एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकते हैं, जैसे कि पेन ड्राइव। तो स्टोरेज जो सबसे पहले पोर्टेबल था वो फ्लॉपी डिस्क था, जो पहले के ज़माने में इस्तेमाल किया जाता था। उसकी क्षमता मुख्यतः जो लेटेस्ट वाली आई थी वो 1.44 MB था। मैं लिख देता हूं कि फ्लॉपी डिस्क का जो लेटेस्ट वाला आया था वो मेरा क्या था, 1.44 MB था जो लेटेस्ट वाला था बच्चों, ठीक है। तो ये याद रखिएगा फ्लॉपी डिस्क के बारे में। आ, ये ये सब क्या है, तो ये सब मेरा सेकेंडरी स्टोरेज की ही कैटेगरी में आता है, ठीक है। एक सेकेंड, चलिए तो अब बात करते हैं, दूसरा सवाल पूछा गया है, storage that retain the data after the power is turn off is referred to है। इनमें से कौन सा ऐसा स्टोरेज है जो डेटा को रिटेन करता है? रिटेन करने का मतलब है कि डेटा उसमें रखा ही रहता है जब सिस्टम बंद हो जाता है, यानी टर्न ऑफ हो जाता है। यानी कंप्यूटर का वह मेमोरी जो डेटा बंद हो जाने के बाद भी डेटा को रिटेन करता है, वो कौन सी मेमोरी कही जाती है? तो दोस्तों उसे हम लोग कहते हैं नॉन वॉलेटाइल स्टोरेज। क्या कहते हैं बच्चों, उसको याद रखिएगा, एक सेकेंड, उसे हम लोग कहते हैं non volatile storage. Non volatile कहने का मतलब क्या होता है? एक जितनी भी मेमोरी है उसका नेचर होता है एक वोलेटाइल एक नॉन वोलेटाइल। वोलेटाइल कहने का मतलब है वो मेमोरी जो डेटा को अस्थायी रूप में स्टोर करता है, जैसे कि रैम वो वोलेटाइल मेमोरी है, जैसे कि रजिस्टर जो सीपीयू में इस्तेमाल होता है वो मेरा वोलेटाइल मेमोरी है, जैसे कि कैचेस मेमोरी वो भी मेरा वोलेटाइल मेमोरी है। ये तीनों एक ऐसे मेमोरी है जो कंप्यूटर में इस्तेमाल होता है और इसमें डेटा तब तक ही रहता है जब तक कंप्यूटर ऑन रहता है, यानी कि टर्न ऑन रहता है। जैसे कंप्यूटर बंद होता है ये डेटा अपना लॉस कर देता है। लेकिन इसके जस्ट विपरीत नॉन वोलेटाइल मेमोरी जैसे कि hard disk, floppy disk, CD, DVD या रोम, इनमें डेटा तब भी रहता है जब कंप्यूटर बंद हो जाता है, इसीलिए इसे कहा जाता है नॉन वोलेटाइल मेमोरी। तो नॉन वोलेटाइल कहने का मतलब हो गया कि वो मेमोरी जो डेटा रिटेन करता है पावर बंद होने के बाद, या इसको ऐसे कह सकते हैं वो मेमोरी जिसको लगातार पावर सप्लाई की आवश्यकता पड़ती है, सॉरी पावर सप्लाई की आवश्यकता नहीं पड़ती है, उसे हम लोग नॉन वोलेटाइल कहते हैं। तो दोस्तों आंसर हो गया नॉन वोलेटाइल, और इसी का एग्जांपल है हमारा hard disk, ROM, CD, DVD वगैरह सब इसी का एग्जांपल है। तो ये मेमोरी की प्रकृति होती है, एक वोलेटाइल और दूसरा वोलेटाइल, नॉन वोलेटाइल। वोलेटाइल जो भूल जाए यानी कि अस्थाई, और नॉन वोलेटाइल जो ना भूले यानी कि अस्थाई, यही दोनों में अंतर है। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्न पे। In computer, an indicator symbol that shows the position on computer monitor screen that will respond to input and lead input of pointing device is called. कहने का मतलब क्या है दोस्तों, जब हम लोग कंप्यूटर में काम करते हैं तो देखते हैं कि हमेशा एक ब्लिंकिंग पॉइंट होता है जो इंडिकेट करता है कि वहां से हमें लिखना स्टार्ट करना है। तो उस ब्लिंकिंग पॉइंट को क्या कहा जाता है? इस ब्लिंकिंग पॉइंट को यहां पे सिंबल या इंडिकेटर कहा गया है। तो बच्चों उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग कर्सर कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? कर्सर। आप वर्ड में देख सकते हैं, एक्सेल में देख सकते हैं, कहीं भी देख सकते हैं। आ, कर्सर ना कह, हाँ कर्सर उसे कहते हैं। आपने देखा होगा वर्ड में ब्लिंकिंग पॉइंट है, यानी वो डिनोट करता है कि हमें लिखना जो स्टार्ट करना है यहीं से स्टार्ट करना है, यानी एंड पॉइंट कह सकते हैं डॉक्यूमेंट का, या स्टार्ट पॉइंट भी कहेंगे तो कोई गलत नहीं है, क्योंकि वहीं से अंत हो रहा है, चीजें फिर वहीं से शुरुआत होगी, तो वो कर्सर हो गया। तो इंडिकेटर पॉइंट जो कंप्यूटर में बताता है, पोजीशन बताता है कि हमको वहां से इनपुट करना है, वो बेसिकली हमारा कर्सर ही होता है बच्चों। तो right answer will be cursor.
ठीक है, I hope ये चीजें आपको समझ में आ गई होगी। हाँ, इसके अलावा और सारा ऑप्शन के बारे में बताते हैं। फ्रेम इससे रिलेटेड नहीं है, फ्रेम डेटाबेस से रिलेटेड है, याद रखिएगा। फ्रेम क्या होता है, बेसिकली जब हम लोग नेटवर्किंग में काम करते हैं तो उसमें लेयर होता है ओएसआई लेयर, और ओएसआई लेयर में जो दूसरा लेयर होता है data link layer, data link layer, और डेटा लिंक लेयर में जो डेटा का फॉर्मेट होता है वो फ्रेम के फॉर्मेट में होता है। ओएसआई लेयर के बारे में हम आगे बहुत सारे एक डिटेल डिस्क्रिप्शन हम चैप्टर्स ले लेंगे, लेकिन फिलहाल इसकी आवश्यकता पड़ी इसलिए मैं बता देता हूं कि फ्रेम क्या है। तो फ्रेम क्या है, डेटा ओएसआई लेयर में जो डेटा लिंक लेयर होता है उसमें डेटा का जो टाइप है वो फ्रेम फॉर्मेट में होता है। ठीक है, चलिए दूसरा बात, डिवाइस पॉइंटर नहीं होगा, मॉनिटर आपको मालूम है। पिक्सल क्या होता है, किसी भी इमेज का जो सबसे छोटा पार्ट है उसे हम लोग पिक्सल कहते हैं। किसी भी इमेज का जो सबसे छोटा पार्ट होता है उसे पिक्सल कहते हैं, यानी कह सकते हैं कि the teeny dot on screen is known as a pixel. ठीक है, तो चीजें समझ में आ गई। तो इस क्वेश्चन का आंसर अकॉर्डिंग आंसर क्या होगा, तो वो मेरा कर्सर होगा। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्न में। दोस्तों अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, the to move the end of an MS Word document press. अगर किसी एमएस वर्ड में हम लोग काम कर रहे हैं, एमएस वर्ड क्या है, जैसे आपको मालूम है कि ये मेरा डॉक्यूमेंटेशन सॉफ्टवेयर होता है, ये मेरा डॉक्यूमेंटेशन सॉफ्टवेयर होता है। डॉक्यूमेंटेशन कहने का मतलब है अगर मुझे लेटर लिखना है, मुझे बायोग्राफी लिखनी है तो हम लोग वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। तो एमएस वर्ड अगर किसी डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं और मुझे उस डॉक्यूमेंट का सबसे अंत में जाना है तो कौन से शॉर्टकट की का उपयोग करेंगे, तो दोस्तों आंसर हमारा होगा यहाँ पे अगर बात करते हैं तो कंट्रोल प्लस एंटर करेंगे, वो सबसे अंत में हमारा चला जाएगा। ठीक है, चलिए तो ये समझ में आ गया आपको, कोई दिक्कत है नहीं यहाँ पे। अब आगे की बात करते हैं, अगर स्टार्ट में जाना है तो हम लोग, तो स्टार्ट में अगर हम लोग जाना है दोस्तों तो हम लोग इस्तेमाल करेंगे किसका, तो हम लोग वहां पे कंट्रोल प्लस होम का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, थोड़ा सा यहाँ इस हम लोग समझेंगे कि बहुत सारे ऑप्शन है जो सिमिलर टाइप के हैं, तो दोनों में अंतर क्या है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। ठीक है, चलिए तो दोस्तों अगर अंत में जाना है तो कंट्रोल एंड करेंगे, होम और एंड सिर्फ करेंगे तो करंट लाइन है उसके शुरुआत और अंत में चले जाते हैं, उसके शुरुआत और अंत में हम लोग चलाते हैं होम और एंड से। चलिए अगला बात करते हैं, इन एसएमटीपी सर्वर, एसएमटीपी का मतलब क्या होता है, एसएमटीपी सर्वर है, सबसे पहले ये सर्वर क्या है इसके बारे में हम लोग जिक्र कर लें। जैसे कि मैंने बताया था कि सर्वर that means वो कंप्यूटर जो सर्विस प्रोवाइड करता है नेटवर्क में उसे सर्वर कहते हैं। अब यहाँ एसएमटीपी क्या है, तो बेसिकली यहाँ पे एसएमटीपी एक प्रोटोकॉल होता है, एसएमटीपी एक प्रोटोकॉल होता है। और ये एसएमटीपी प्रोटोकॉल क्या है दोस्तों, तो वो एसएमटीपी का मतलब हो गया simple mail transfer protocol, simple mail transfer protocol, simple mail transfer protocol.
ठीक है, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल क्या है, तो आप जीमेल में जाके सेटिंग में देख सकते हैं, मेल भेजने के लिए इस्तेमाल किया जाता है एसएमटीपी का। ठीक है, मेल भेजने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं एसएमटीपी प्रोटोकॉल। अगर आपके जीमेल में जाके एसएमटीपी को डिसेबल कर दें तो आपके जीमेल से एसएम मेल जाएगा ही नहीं। ठीक है, या फिर आउटलुक आपने देखा होगा, एमएस ऑफिस का एक पैकेज है आउटलुक, जो ईमेल ईमेल हैंडलर का काम करता है, उसमें भी जाकर अगर एसएमटीपी को डिसेबल कर दे तो हमारा क्या होगा, मेल उस, उस एप्लीकेशन से ट्रांसफर ही नहीं होगा। तो basically simple mail transfer protocol क्या है, एक प्रोटोकॉल है जिसका इस्तेमाल होता है मेल भेजने के लिए। तो ऑप्शन कौन सा सही है, तो option number A is the right answer. अब आते हैं दूसरे सवाल में, HTML stand for, बच्चों मैं बता दूं चूंकि ये 2015-16 का क्वेश्चन है तो फुल फॉर्म पूछा गया था, लेकिन जब आपके एग्जाम होंगे 2022-23 के 23 के एग्जाम जब होंगे तो इसके यूजेस पूछे जा सकते हैं। तो अगर फुल फॉर्म अगर मैं बता रहा हूं तो इसके यूजेस भी जिक्र करता हूं जो आपको राइट डाउन कर लेना चाहिए, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बन जाता है बच्चों। ठीक है, तो अगर यहां पर मैं बात कर रहा हूं HTML क्या है, तो HTML का मतलब होता है hyper text markup language. Hyper text markup language कहीं है ऑप्शन, ये ऑप्शन नंबर ये, सॉरी ये नहीं, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज कहीं नहीं है, कहीं नहीं है। Hyper type, hyper tool, hyper text, option number तीन को सही कर देते हैं, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होगा। ठीक है, ये ऑप्शन यहाँ पे छूटा हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर हमारा तीन होगा राइट आंसर। अब ये HTML होता है क्या, ठीक है, तो दोस्तों HTML क्या है, तो ये हमारा एक मार्कअप लैंग्वेज है दोस्तों। अब ये मार्कअप लैंग्वेज क्या होता है, तो मार्कअप लैंग्वेज वो होता है जिससे वेब पेज डिजाइन किया जाता है, जिससे वेब पेज या वेबसाइट डिजाइन किया जाता है, वो हमारा एच टी मार्कअप लैंग्वेज होता है। अब इसका इस्तेमाल क्या है, तो बेसिकली HTML का इस्तेमाल होता है जो कोई भी वेबसाइट हम लोग डेवलप कर रहे हैं उसके स्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए। अब सवाल आएगा सर स्ट्रक्चर क्या होता है, तो स्ट्रक्चर कहने का मतलब इसको आसानी से समझ सकते हैं कि दोस्तों जब हम ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करते हैं तो आप नाम लिखा रहता है, बगल में टेक्स्ट बॉक्स दिया रहता है जिसमें आप नाम फिल करते हो। फिर आपका पूछता है जेंडर मेल या फीमेल, तो आप वहां पर रेडियो बटन होता है जिस पे आप टिक करते हो। ऐसा करके तमाम आपके पास वहां फील्ड दिए रहते हैं, तो वो फील्ड डिजाइनिंग जो होता है वो with the help of HTML ही होता है। HTML का उपयोग करके हम लोग वो स्ट्रक्चर बनाते हैं किसी वेबसाइट का, तो इसीलिए यहाँ पे कहा गया इसे मार्कअप लैंग्वेज। ठीक है, तो याद रखिएगा HTML क्या है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, जो इस्तेमाल किया जाता है किसी भी वेब पेज या वेबसाइट के स्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए। स्ट्रक्चर के बारे में जैसे मैंने बताया कि टेक्स्ट बॉक्स डेवलप करना, वो पूरा कंटेंट डेवलप करना, उसे हम लोग स्ट्रक्चर की संज्ञा दे सकते हैं। चलिए आते हैं अगले प्रश्न में, What does EPROM means. EPROM का मतलब क्या होता है, तो सबसे पहले अगर बात करते हैं ईपीरोम के बारे में, ईपीरोम क्या है, तो erasable programmable read only memory. Erasable programmable read only memory एक तरह का ये रोम होता है, एक तरह का ये रोम होता है जिसमें डेटा को इरेज कर सकते हैं by the using of UV ray. UV ray यानी अल्ट्रावायलेट रे का उपयोग करके हम लोग ऐसे मेमोरी का डेटा इरेज कर सकते हैं। थोड़ा सा लिख लीजिएगा, ये इरेज क्या करता है दोस्तों, इरेज करता है All data at a time, all data at a time, all data at a time, ये एक ही समय में सारे डेटा को इरेज कर देता है, ठीक है। जैसे कि सीडी, आपने देखा होगा सीडी में कभी भी अगर डेटा इरेज होता है बच्चों तो आप एक एक फोल्डर का ऑप्शन नहीं देता, वो पूरे डेटा को एक साथ डिलीट करने का ऑप्शन देता है। तो चूंकि उसको इरेज करने के लिए यूवी रे का उपयोग किया जाता है, इसलिए उसका नाम पड़ जाता है यूवी पीरोम भी उसे कह सकते हैं, यानी ई पीरोम भी कहिए या यूवी पीरोम कहिए, ऑल are same यहाँ पे होगा बच्चों। तो मैं आपको बता दूं ई पीरोम क्या है, erasable programmable read only memory, एक ऐसा रोम जिसमें डेटा इरेज हो सकता है। कैसे हो सकता है? तो all data at a time erase हो सकता है, और ये इरेज करने के लिए यूवी रे का उपयोग करता है, इसीलिए इसका एक नाम पड़ जाता है यूवी पीरोम। तो देख सकते हैं फुल फॉर्म कहां है हमारा, erasable programmable read only memory, यानी कि option number one is the right answer, ठीक है। चलिए तो इसके बारे में मैंने बता दिया। इसके अलावा एक और रोम होता है जिसके बारे में आपने सुना होगा, डबल ई पी रोम होता है, ये भी एक रोम का टाइप होता है। ये क्या होता है, electrically erasable programmable read only memory. मैं बता देता हूं, electrically erasable programmable read only memory. ये कैसा रोम है? एक ऐसा रोम जिसमें डेटा इरेज तो कर सकते हैं लेकिन वन बाय वन करेंगे, one by one data erase कर सकते हैं। जैसे कि हमारा पेन ड्राइव, पेन ड्राइव जो है एक बेसिकली फ्लैश मेमोरी की कैटेगरी में आता है, और फ्लैश मेमोरी को हम लोग डबल ई पी रोम ही कहते हैं। यानी जितना फ्लैश मेमोरी होता है, वो पेन ड्राइव की बात करें, वो एसडी की बात करें, उसे हम लोग डबल ई पी रोम की कैटेगरी में रखते हैं। और वो नेचर कैसा होता है उसका, तो वो डेटा को इरेज करता है by the using of electric signal, लेकिन वन बाय वन करता है। इसीलिए ये डेट, ये इसके बारे में क्या कहा जाता है, electrically erasable programmable read only memory, यानी डेटा को इरेज करेगा by the using of electric signal, ठीक है। चीजें समझ में आ रही है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट पे। आगे बढ़ने से मैं पहले बता दूं कि वो बच्चे जो RBI assistant की तैयारी करते हैं उनके लिए आपको मैं बता दूं कि हमारे अड्डा के प्ले स्टोर पे RBI assistant का बैच है वो लाइव हो चुका है। तो जो बच्चे RBI assistant की तैयारी करते हैं वो इस बैच में इनरोलमेंट ले लें। यहाँ पे आपको प्रीलिम प्लस मेंस दोनों की क्लासेस मिलेगी, यानी कंप्लीट सिलेक्शन की हम यहाँ बात कर रहे हैं दोस्तों। तो वो बच्चे जो RBI assistant की तैयारी करना चाहते हैं जाके प्रीलिम्स और मेंस का बैच इनरोल कर लीजिए जो आपको अड्डा के प्ले स्टोर पर मिल रहा है। और मैं आपको एक पॉइंट और बता दूं, चूंकि प्राइस जो है वो एक जनवरी से हाइक करने वाली है और अभी आपको एक वहां पे डिस्काउंटेड प्राइस में मिल रहा है कोर्सेज, तो वो बच्चे जो आ, आज लास्ट डेट ही है तो आप परचेज कर लें अगर आप RBI assistant की तैयारी करते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, वो बच्चे जो RBI assistant के साथ साथ आने वाले एग्जाम का भी लक्ष्य बना के रखे हैं, जैसे कि आईबीपीएस का एग्जाम और जैसे कि एसबीआई का एग्जाम, तो उनके लिए हमारे पास जो इनरोलमेंट कोर्स है उसका नाम है बैंक महापैक या बैंक महापैक प्लस। दोनों में फर्क क्या है? बैंक महापैक में आपको आईबीपीएस, आरआरबी, एसबीआई जैसे कोर्स मिल जाते हैं और आईबीपी बैंक महापैक प्लस में आपको आईबीपीएस एसबीआई वाले कोर्स तो मिलते ही हैं, साथ में आपको रेगुलेटरी बॉडी जैसे कि हमारा सिडबी, जैसे कि हमारा नाबार्ड, जैसे कि हमारा और सब एग्जाम जैसे एसओ, इन सारे का भी आपको मिल जाता है महापैक प्लस में। तो महापैक और महापैक प्लस में अभी डबल वैलिडिटी का ऑफर चल रहा है। डबल वैलिडिटी कहने का तात्पर्य यहाँ पे है कि आप 12 मंथ का एनरोलमेंट करते हैं, आपको 12 मंथ का एक्स्ट्रा एनरोलमेंट वहां पे मिल जाता है। तो ये आज ही तक रहेगी। तो जो बच्चे चाह रहे हैं कि नहीं मुझे तैयारी करनी है तो आप एनरोलमेंट ले लें, आपके पास ऑप्शन है। एक ये बैच बताया जो सिर्फ RBI assistant के लिए डेडिकेटेड है, और वो बैच बताया जिसमें सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो चॉइसेस आपके पास है, कॉल आपका है, आपको किसमें एनरोलमेंट करना है बताना मेरा काम है। और मैं आपको गाइडलाइन यहां बता दूं कि किसी भी कोर्स में एनरोल करने के लिए आप वहां पे कूपन कोड इस्तेमाल करेंगे Y706, इससे आपको सारी कोर्सेज मिल जाएगी विद अ मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ। तो Y706 coupon code लगा के आप देख सकते हैं, आप कोर्सेज में एनरोलमेंट कर लें, या तो महापैक में आपका पसंद है तो महापैक में आप, अगर आपका लक्ष्य है, या फिर सिर्फ RBI assistant है तो RBI assistant में भी कर सकते हैं, लेकिन आपको वहां पे कूपन कोड एक ही इस्तेमाल करना Y706, और इसी का उपयोग करके आप प्रीलिम प्लस मेंस सबकी क्लासेस पा सकते हैं, मेंस और प्री दोनों की। चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न पे। Debugging is done on software code. Debugging is done software code 4। अगर हम लोग डिबगिंग करते हैं सॉफ्टवेयर कोड में तो क्यों करते हैं? फाइंडिंग एरर, कंपाइलिंग करने के लिए, इनिशियलाइजिंग करने के लिए, या फिर हम लोग आ, आ, इंस्टॉलिंग के लिए, असेंबलिंग के लिए। तो बेसिकली यहां पे क्या होगा, बेसिकली याद रखिएगा वो हम लोग फाइंडिंग एरर करते हैं। समझिएगा पहले कि अगर किसी भी प्रोग्राम में, अगर किसी भी प्रोग्राम में अगर एरर आता है, किसी भी प्रोग्राम में एरर आता है तो उसे हम लोग कहते हैं बग, ठीक है, उसे कहते हैं बग। उसके बाद detecting and removing error in soft in program is known as a debug, ठीक है। और चूंकि ये जो काम जो सॉफ्टवेयर करता है या प्रोग्राम करता है उसे डीबगर कहा जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा किसी प्रोग्राम में अगर एरर आता है उसे बग कहते हैं, ग्लिच भी कहते हैं, और उसको डिटेक्ट करना, रिमूव करना, उसको हम लोग डीबग कहते हैं। तो यही पूछा गया था फाइंडिंग एरर, तो फाइंडिंग एरर को ही हम लोग डीबगिंग करते हैं। डिटेक्ट का मतलब फाइंड ही करना हो रहा है, ठीक है। चलिए अब बात आएगा सर कंपाइलिंग क्या होता है। तो कंपाइलिंग बेसिकली ट्रांसलेशन होता है। कंपाइलिंग बेसिक क्या होता है? ट्रांसलेशन होता है। ट्रांसलेशन कहने का मतलब है जिसको सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट करता है, यानी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में लैंग्वेज को ट्रांसफर कर रहा है, उसे हम लोग कंपाइलिंग कहते हैं, ठीक है। चलिए असेंबलर भी वही है, याद रखिएगा। असेंबलर का काम क्या है? तो जो असेंबली लैंग्वेज को, जो असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करे, यानी कि 1010 में, उसे हम लोग असेंबलिंग या ये काम करने वाले सॉफ्टवेयर को हम लोग असेंबलर कहते हैं। तो ये इसके बारे में हो गया बच्चों।
आगे बात करते हैं, which of the following cable can be transmit data at high speed. इनमें कौन सा ऐसा केबल है जो हाई स्पीड में डेटा ट्रांसफर कर सकता है? वो कोएक्सियल है, ट्विस्टेड पेयर है, ऑप्टिकल फाइबर, फ्लैट केबल है, यूटीबी है। तो दोस्तों वो मेरा होता है optical fibre cable. Optical fibre cable सबसे फास्ट होता है, याद रखिएगा। बेसिकली हम लोग जो बात कर रहे हैं अभी, जितने भी हम लोग 4G या 5G को एक्सपीरियंस कर रहे हैं उसमें ऑप्टिकल फाइबर का, 5G तो नहीं, 4G की हम बात करेंगे पहले, 5G तो अपकमिंग है। तो ऑप्टिकल फाइबर के माध्यम से हमें फास्टेस्ट डेटा का अनुभव हो पा रहा है। अब बात समझिएगा, और भी बहुत सारे केबल्स यहाँ पे लिखे हैं, जैसे कि ये तो हो गया सबसे फास्टेस्ट, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा ये भी जाए फास्टेस्ट कौन है, ऑप्टिकल फाइबर। अगर आपसे पूछा जाए कि इनमें से कौन सा जो लॉन्ग डिस्टेंस के लिए इस्तेमाल में होगा, तो वो भी मेरा यही होगा, लॉन्ग डिस्टेंस। लॉन्ग डिस्टेंस कहने का मतलब है कि हम एक देश से दूसरे देश में अगर वायर भेजना है या एक राज्य से दूसरे राज्य भेजना है तो हम लोग ऑप्टिकल फाइबर का इस्तेमाल करते हैं। तो ये कोएक्सियल केबल क्या होता है बच्चों? तो कोएक्सियल केबल बेसिकली होता है, जैसे कि हम लोग कहते हैं ना, आ, आपके यहाँ जो टीवी केबल होता है, आपने देखा होगा, आपके अगर सेटअप बॉक्स लगा हुआ है, डिश टीवी वगैरह, तो केबल जो आपके टीवी में कनेक्टेड है बेसिकली कोएक्सियल केबल ही होता है। कोएक्सियल केबल का इस्तेमाल होता है या तो ब्रॉडबैंड कनेक्शन में, यानी आपके घर कोई अगर ब्रॉडबैंड कनेक्शन लगाया है आपने तो वो वायर रही होगी कोएक्सियल केबल, या फिर हम लोग टीवी एंटीना में जो इस्तेमाल करते हैं वो कोएक्सियल केबल कहते हैं। तो हम एक शब्द में ये कह सकते हैं कोएक्सियल केबल का इस्तेमाल होता है कहां पर, तो ये मैन कनेक्शन के लिए, मैन यानी कि एक सिटी में अगर हमें कनेक्टिविटी करनी है तो हम लोग कोएक्सियल केबल का इस्तेमाल करते हैं। अब उसी तरह से ट्विस्टेड पेयर क्या होता है, तो twisted pair basically LAN connectivity के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। ट्विस्टेड पेयर दो तरह का होता है, एक होता है एसटीपी और एक होता है यूटीपी। सील्ड ट्विस्टेड पेयर और अनसील्ड ट्विस्टेड पेयर, ये क्या है आप समझ सकते हैं इसको। आपके यहाँ जो पीएनटी कनेक्शन लगता है, अब तो खत्म हो गया, पीएनटी कनेक्शन लगभग लगभग गायब ही हो गया है। तो पहले जो पीएनटी कनेक्शन लगता था या फिर जो लोकली कनेक्ट कॉन्फ़िगरेशन करवाई जाती थी नेटवर्किंग की, तो वहां पे ट्विस्टेड पेयर का ही इस्तेमाल होता था। तो एक आपको समझने के लिए ये है कि ट्विस्टेड पेयर केबल है जिसका लैन में इस्तेमाल होता था, कोएक्सियल केबल है जिसका मैन में इस्तेमाल होता था, और ऑप्टिकल फाइबर जो है वो मेरा लॉन्ग डिस्टेंस के लिए इस्तेमाल में लाया जाता था। चलिए अब बात करते हैं अगले सवाल में। A program that translate uh, the source code into programming language to machine code are also known as a object code at one go is called. बहुत अच्छा सवाल है, आप देख सकते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा जाता है। तो आपको स्टेटमेंटल क्वेश्चन दिया जाता है। आपको ये देखो है सिंपल सा, यही कंपाइलर, यही इंटरप्रेटर, यही हार्डवेयर, यही सॉफ्टवेयर। अगर जनरल सी बात कहें तो कंप्यूटर तो दो ही चीज से बना हुआ है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर से। तो ये दो चीज को अगर अच्छा से समझ लिए तो मेरा काम तो आसान हो गया। तो बच्चों उसी में से अगर हम बहुत अगर डीपली जाते जाएंगे तो अलग अलग तारें टूटती जाएगी और उसके बारे में हमें गहन जानकारी की आवश्यकता पड़ती है। तो वहीं पे आपका ये स्टेटमेंटल क्वेश्चन बनता है। बच्चों क्वेश्चन क्या पूछा गया है, a program that translates the source code written in programming language to machine language also called an object code at one go. यानी सिंपल सा बात है, इनमें से कौन सा एक प्रोग्राम है जो सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट करता है।
अब ये समझिए सोर्स कोड क्या होता है। तो सोर्स कोड वो होता है जो हम लिखते हैं, यानी यूजर डिफाइन जो कोड होता है दोस्तों उसको सोर्स कोड कहते हैं। और ऑब्जेक्ट क्या कोड क्या होता है, जो मशीन समझता है, मशीन अंडरस्टेबल कोड जो होता है उसे ऑब्जेक्ट कोड कहते हैं, जैसे कि वन जीरो वन जीरो वगैरह, ठीक है। तो जो मशीन समझता है उसे ऑब्जेक्ट कोड, जो हम लिखते हैं वो सोर्स कोड होता है। तो हम जो लिखते हैं उसको मशीन के लिए समझ, आ, मशीन तक समझाने के लिए या ट्रांसलेट करने के लिए बीच में ट्रांसलेटर होता है, और वो ट्रांसलेटर होता है हमारा या तो कंपाइलर या तो इंटरप्रेटर। वैसे एक असेंबलर भी है इंटरप्रेटर, तो ये दोनों है। अब सवाल ये आएगा सर ऑप्शन में तो दोनों दिया है, कंपाइलर भी इंटरप्रेटर, तो आंसर क्या होगा? तो दोनों का काम तो ठीक है, सोर्स ऑब्जेक्ट कोड ही करना, लेकिन दोनों के काम करने के तरीका में अंतर है। अंतर क्या है? तो कंपाइलर क्या करता है, all program at a time translate करता है, all program at a time करता है, एट अ टाइम करता है। लेकिन इंटरप्रेटर क्या करता है, तो ये मेरा लाइन बाय लाइन करता है, ये मेरा लाइन बाय लाइन करता है। तो ये वाला जो सिनेरियो है दोस्तों, ये आपका all program at a time line by line, तो ये दोनों काम करता है। तो चूंकि यहां पे लिखा है at one go is called, यानी एक ही बार सबको करना, तो इसलिए आंसर हमारा कंपाइलर होगा। अगर ये नहीं लिखा रहता तो हमारे लिए एक समस्या क्रिएट हो जाती, लेकिन लिख दिया है एट वन गो, यानी एक ही बार में ट्रांसलेट करे, that is called the compiler. ठीक है, चलिए अगले सवाल पे आते हैं। Hexadecimal is a number to the base. Hexadecimal number जो होता है उसका बेस क्या होता है? तो बेसिकली हेक्साडेसिमल जो नंबर है दोस्तों उसका बेस होता है सोलह। समझिएगा, हेक्साडेसिमल नंबर किसे कहते हैं? वो नंबर जो जीरो से एफ तक के अंकों का उपयोग करे उसे हेक्साडेसिमल कहते हैं, ठीक है। और इसका बेस भी हमारा सोलह होता है और इसका पावर भी सोलह होता है, ठीक है। समझिएगा, जैसे जीरो से एफ कहने का मतलब है zero one two three four five six seven eight nine, उसके बाद A B C D E F. A का मतलब होता है टेन, बी का मतलब होता है इलेवन, सी का मतलब होता है ट्वेल्व, डी का मतलब होता है थर्टीन, ई का मतलब होता है फोर्टीन, एफ का मतलब होता है फिफ्टीन। तो ये हो गया पूरा कन्वर्जन। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आपको समझ में आ गया होगा हेक्साडेसिमल। इसी तरह अगर आपसे पूछा जाए कि बाइनरी का बेस क्या होता है, तो याद रखिएगा बाइनरी का बेस दो होता है। अगर पूछा जाए ऑक्टल का बेस कितना होता है, तो ऑक्टल का बेस आठ होता है। अगर पूछा जाए डेसिमल का बेस कितना होता है बच्चों, तो डेसिमल का बेस हमारा दस होता है। तो ये सारा चीज याद रखिएगा, दो, आठ, दस और सोलह। तो राइट आंसर हमारे यहाँ क्या हो गया, सोलह इज द राइट आंसर. ठीक है, मैं उम्मीद करता हूं कि चीजें आपको समझ में आ रही होगी। अब बढ़ते हैं अगले पॉइंट में। अगला सवाल क्या है दोस्तों, The operating system is stored on the hard disk of the computer, यानी ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे कि विंडो हमारा स्टोर किसमें रहता है, तो हार्ड डिस्क में रहता है। During the which process a copy of the operating system is transfer to RAM, यानी कि किस प्रोसेस में ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो ट्रांसफर हो जाता है रैम में, जहां पे where it can be access quickly, यहां जहां पे उसको आसानी से एक्सेस किया जा सके, whenever computer need to carry out an input output और स्टोरेज ऑपरेशन। यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम किस प्रोसेस में रैम में ट्रांसफर हो जाता है, जिससे फायदा यह होता है कि जब भी इनपुट आउटपुट या स्टोरेज को कैरी करना होता है तो ये आसानी से कैरी कर लेता है। तो दोस्तों उसे हम लोग कहते हैं बूटिंग प्रोसेस। बूटिंग प्रोसेस में ये होता है, टेक्निकली बूटिंग में ये ही होता है कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम वो हार्ड डिस्क से रैम में ट्रांसफर होता है, हार्ड डिस्क से रैम में ट्रांसफर होता है, ठीक है। अब बूटिंग के सीक्वेंसेस हैं, जैसे मैंने पहले भी बताया था, तो याद रखिएगा कि बूटिंग मतलब कंप्यूटर को स्टार्ट करना, बूटिंग मतलब कंप्यूटर स्टार्ट करना, ठीक है। और जब बूटिंग होता है तो कंप्यूटर में होता बेसिकली क्या है, तो सबसे पहले एक बायोस प्रोग्राम एक्टिवेट होता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम जो रैम में होता है। तो जैसे हम लोग पावर बटन प्रेस करते हैं, सबसे पहले इंस्ट्रक्शन चला जाता है बायोस के पास, ये बताता है कि कंप्यूटर इनपुट ले सकता है और आउटपुट दे सकता है, ये सारा चीज ये क्लियर कर दिया। इसके बाद चला जाता है पोस्ट के पास। पोस्ट का मतलब होता है power on self test. Post कहने का मतलब हो गया अगर ये सही है कि नहीं कंप्यूटर इनपुट ले सकता है और आउटपुट दे सकता है। अब चला जाएगा पोस्ट के पास। पोस्ट ऐसा प्रोग्राम है जो ये चेक करता है कि भाई मेरे आ, सारा हार्डवेयर सही है कि नहीं, यानी हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन चेक करता है पोस्ट का। और उसके बाद चला जाता है एक लोडर प्रोग्राम के पास, लोडर प्रोग्राम का, और लोडर ही है जो वो काम करता है ऑपरेटिंग सिस्टम को हार्ड डिस्क से रैम में भेजने का काम। हार्ड डिस्क से रैम में भेजने का काम है वो मेरा लोडर ही करता है बच्चों। तो याद रखिएगा that is the answer will be, यहाँ पे क्या होगा, बूटिंग। बूटिंग मतलब कंप्यूटर स्टार्ट करना, स्टार्ट होने का सीक्वेंस यही होता है और टेक्निकली इस दौरान आपका यही होता है ऑपरेटिंग सिस्टम हार्ड डिस्क से रैम में ट्रांसफर होता है। तो आंसर क्या हो गया हमारा, booting is the right answer, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल क्या है, A computer administration, administration utility used to test the machinability of a host on IP network। कहने का मतलब है कि कंप्यूटर एडमिनिस्ट्रेटर जो होता है, यानी कि अगर कोई नेटवर्क बना हुआ है तो सारे नेटवर्क का कोई मालिक रहा होगा, ठीक है, वो टेस्ट करता है कि भाई सारे कंप्यूटर का आईपी सही से काम कर रहा है कि नहीं। आईपी कहने का मतलब है कि हर कंप्यूटर का एक एड्रेस, लॉजिकल एड्रेस होता है जिसको हम लोग आईपी एड्रेस कहते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा इस टाइप का कुछ होता है, ठीक है, इसके बारे में हम लोग आगे चर्चा करेंगे जब ऐसे सवाल आएंगे। तो ये एक कंप्यूटर का आईपी एड्रेस होता है। आईपी एड्रेस कहने का मतलब है किसी भी कंप्यूटर का लॉजिकल एड्रेस। लॉजिकल एड्रेस आपको ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे हमारे गाड़ी का नंबर प्लेट होता है जो उस गाड़ी को आइडेंटिफाई करता है कि नहीं पर्टिकुलर इस ऑनर का ये गाड़ी है, इस स्टेट की गाड़ी है, और ये उसकी आइडेंटिटी पूरी उस नंबर पे होती है। उसी तरह किसी भी नेटवर्क में जो कंप्यूटर जाता है तो उसकी आइडेंटिटी उसका आईपी एड्रेस ही बताता है। तो भाई ये सारे आईपी एड्रेस को चेक करने का जो काम है उसे क्या कहा जाता है, यह सवाल पूछा गया है। तो बेसिकली उसे कहा जाता है पिंग। पिंग के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, तो हम लोग ये टेस्ट करते हैं कि भाई होस्ट मेरा वहां पे सही है नहीं, या हम लोग कह सकते हैं कि हम लोग आईपी कॉन्फ़िग करने के लिए भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं पिंग कमांड का ही। पिंग कमांड है, जाके आप रन कमांड में कीजिएगा, इससे क्या होगा, वो कनेक्टिविटी स्टैब्लिश्ड हो जाती है दोस्तों। तो याद रखिएगा पिंग है जो ये काम करता है और बेसिकली वो आईपी एड्रेस को ही वहां पे टेस्ट कर लेता है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं क्वेश्चन था ये नेटवर्किंग से, जहां पे इस्तेमाल होता है पिंग के बारे में। चलिए तो दोस्तों ये हो गया कंप्लीट क्वेश्चन जो आज के सेशन में मैंने आपसे जिक्र किया। मैं उम्मीद करूंगा कि सेशन आपको पसंद आया होगा। इसके अलावा आप हमसे क्या उम्मीद रखते हैं, क्या एक्सपेक्टेशन है, ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। और सेशन अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को अगर अभी तक नहीं किया तो। शेयर भी लोगों के साथ ज़रूर कीजिएगा ताकि और भी लोगों को तक ये वीडियो पहुंचे। रोजाना सुबह पाँच बजे आपको ये सेशन मिलेगी, आप लाइव देखो, मच गुड। अगर नहीं देख पाते हो लाइव फिर भी इस वीडियो को ज़रूर देखना। हर दिन आपके लिए यहाँ पे कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट मैं प्रोवाइड करूंगा throughout the year, throughout the examination. जब तक आपका एग्जाम है, जब तक आप जुड़े हैं यहाँ से, आपको हमेशा वो कंटेंट मिलता रहेगा, ठीक है। कैसा लगा ये सेशन मुझे जरूर बताइएगा और अपना फ्रूटफुल रिव्यू और कमेंट भी कमेंट बॉक्स में जरूर डालिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे कल के सेशन में, तब तक ले good luck, good bye and take care दोस्तों।